अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम बनाएंगे सुपर और टेस्टी करेले का भरवा। इसको खाने में बिल्कुल भी कड़वाहट पर नहीं है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे हाफ़ के जी करेले लिए हैं। इसे हम पहले अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसके पानी को सुखा लेंगे। इसके बाद हमें इस तरह कट करेंगे इसे और इसके छिलकों को निकाल लेंगे। तो हम इस तरह निकालेंगे धीरे धीरे से। हम इसके पूरे छिलके नहीं निकालेंगे, हम इसे कटर से नहीं छीलेंगे, चक्कू से छीलेंगे। तो इस तरह थोड़े थोड़े छिलके निकाल लिए मैंने। तो ये देखिए, और इसके बाद हम इसको इस तरह बीच में कट करेंगे, पूरा कट नहीं करेंगे, और इसके बीज को निकाल लेंगे। तो इसके बीज ना बहुत सख्त होते हैं, किसी किसी करेले में ना ऐसे बीज मिल जाते हैं। तो इसे हम चक्कू के सहारे इस तरह कर लेंगे ना तो आसानी से निकल जाएगा। और इस तरह हम पूरा साफ़ कर लेंगे अच्छे से। तो ये देखिए मैंने अच्छे से साफ़ कर लिए। अभी जो मोटे मोटे बीज है ना, इसे हम साइड में रखते थे, इसका यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये जल्दी से गलता नहीं और खाने में मज़ा नहीं आता। और बाकी जो छोटे छोटे बीज हैं उसे हम छिलके के साथ रख देंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक। तो दोनों में हल्दी नमक ऐड कर लेंगे। अब इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हम इसे एक घंटे के लिए रख देंगे या आधे घंटे के लिए रख दें आप। इसे जितने ज़्यादा देर तक रखेंगे हम तो इसके कड़वाहट पर है जो अच्छे से निकल जाएगा और इसमें से पानी निकलेगा। तो इसे मैं एक घंटे के लिए रख देती हूँ। एक घंटे हो चुके हैं, तो अब इसे हम चेक कर लेते हैं। अब इसे हम इस तरह निचोड़ेंगे, इसके अंदर जितना भी पानी है सब निकाल लेंगे। नमक हमने जो ऐड किया था इसके अंदर, नमक पूरा पानी इसके अंदर से निकालेगा। इसके अंदर जितना भी कड़वापन है सब निकल जाएगा अच्छे से। और ये करेला आपका बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। और ये छिलके इसको भी अच्छे से हम निचोड़ लेंगे। तो ये देखिए कितना सारा पानी निकल गया। तो इस पानी को हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड करके आप पी सकते हैं, और अगर नहीं पीना है तो आप इसे फेंक दें। वैसे पीने से आपका फ़ायदा ही फ़ायदा है, नुकसान कुछ भी नहीं है। अब इस करेले को हम स्टीम देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए। तो ये स्टीम हो चुका है, तो इसे हम रख देते हैं साइड में ठंडा होने के लिए। अब हम इसकी फिलिंग तैयार करेंगे। तो फिलिंग तैयार करने के लिए मैं यहाँ पर दो चम्मच सरसों का तेल ले रही हूँ। आप जो भी तेल खाते हैं आप उसी तेल में बना सकते हैं। इस तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा hing ऐड करेंगे, थोड़ा सा जीरा, साबुत जीरा। इसके बाद हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, इसे मैंने बहुत ही बारीक काट लिया है। और इसे अच्छे से हम इस तरह मिक्स करके इसे थोड़ा सा हम इसे अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे।
जैसे प्याज अच्छे से फ्राई हो जाए, इसमें हम छिलका और बीज जो है करेले का उसे ऐड कर देंगे और इसको चार पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे थोड़े से हल्दी लिए हैं, धनिया पाउडर, थोड़े से लाल मिर्च पाउडर, आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं काट कर, और दो चम्मच मैंने लिए हैं Aamchur powder. Aamchur powder की जगह आप ना कच्चे आम भी डाल सकते हैं पीस कर, या इमली भी डाल सकते हैं। और मैंने यहाँ पे दो चम्मच सौंफ लिए हैं, सौंफ से बहुत अच्छी खुशबू आती है। और थोड़ा सा नमक ऐड किया है, तो नमक आप ध्यान रखें थोड़ा सा ही डालें क्योंकि हमने करेले में भी नमक डाल रखा था। इस मसाले को अच्छे से हम भून लेंगे। जैसे भून जाए अब इसे हम फिल कर लेंगे करेले में। तो करेला ठंडा हो चुका है, तो हम इस तरह इसे अच्छे से फिल कर लेंगे। अब जो थोड़े से मसाले बच गए ना, इसे मैं करेले के ऊपर से डाल दूँगी। अब मैं यहाँ पे एक पैन ले रही हूँ, इसमें मैंने चार पाँच चम्मच सरसों के तेल लिए हैं। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे तेल अच्छे से गर्म हो जाए, इसमें हम जितने भी करेले हैं सबको ऐड कर देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, एक साइड से जैसे ही फ्राई हो जाए हम दूसरी साइड पलट लेंगे। तो इस तरह हम पलट पलट के अच्छे से फ्राई करेंगे और जो मसाले थोड़े से बच गए हैं इसे भी हम ऊपर से इस तरह ऐड कर देंगे। अब ना मैं इसमें चार पाँच हरी मिर्च भी ऐड कर देती हूँ, ये भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा, फिर खाने में मज़ा आएगा। तो ये आपकी मर्ज़ी, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इसे गार्निश करने के लिए थोड़ा सा धनिया पत्ता हम ऐड कर देंगे। तो ये हमारी करेले की सुपर और टेस्टी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। तो इसे आप सर्व कर सकते हैं चावल के साथ, रोटी के साथ। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट बनी है, आराम से कट जाएगी ये और खाने में बहुत ही टेस्टी है, बिल्कुल भी कड़वाहट पड़नी है इसके अंदर। बच्चे भी इसे आराम से खा सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलेंगे हम नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।